हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। चलिए आज के सेशन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, बहुत सारे लोगों का मैसेज आ रहा था कि सर IAS के लिए जो आपने 90 दिन की स्ट्रेटजी बताई है उसमें हम क्या-क्या फॉलो करें और कैसे फॉलो करें। कुछ लोग को यह है कि टॉपिक नहीं मिल रहा है उसलिए परेशान है, कुछ लोग को बुक्स को लेकर रिगार्डिंग क्वेश्चन है। देखिए उसको लेकर हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले देखो वो हम आप, मैं आपको पीडीएफ दिखाता हूँ जो मैंने अपलोड किया था, और यहाँ पर देखो डिस्क्रिप्शन लिंक में आज का जो अभी लेक्चर नंबर 2 है इसका भी पीडीएफ मिल जाएगा, लेक्चर नंबर 1 का भी पीडीएफ मिल जाएगा, प्लस 90 डेज़ में क्या क्या पढ़ना है जो मैंने पीडीएफ बना रखी है फॉलो करने के लिए, आपको वो भी बल-, वो भी सारा मिल जाएगा। मतलब ये तीनों आपको मिल जाएंगे। लेक्चर 1 का पीडीएफ भी मिल जाएगा, 90 डेज स्ट्रेटजी का पीडीएफ भी मिल जाएगा, और ये लेक्चर 2 का भी आपको मैं पीडीएफ यहाँ पे अपलोड कर दूंगा। इसके डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको तीनों पीडीएफ मिल जाएंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों, अगर बात करें इस पीडीएफ की, ठीक है, मैंने बहुत ही दोस्तों मेहनत से बनाया इस पीडीएफ को, बहुत सोचा है, बहुत इस पर विचार किया है। जितने पी-, चीज़ें करंट में हुई ना उसको सारी चीज़ें मैंने कोरिलेट की है। तो देखो इससे पढ़-, पढ़ोगे तो आपको फ़ायदा क्या होगा मैं आपको जस्ट बताता हूँ। एक एक करके हम एक एक टॉपिक को समझेंगे, तब शायद आपको ज़्यादा अच्छे से और बेटर तरीके से समझ में आएगा। एक वीक का हम पहले सिनेरियो समझते हैं। और देखो मैं क्या करूँगा, अभी पहले ना आपको पूरा एक वीक का सिनेरियो समझ आता हूँ, क्योंकि आप एक वीक का कहाँ से पढ़ना आपको ये पता रहेगा और मैं आपके साथ ये पढ़ूँगा। जैसे 4 तारीख से हम चालू करेंगे, ठीक है, 4 5 6 7 8 9, आपको 9 मार्च तक ये पूरा कवर करना है। 4 मार्च से चालू करना है, तो आपके पास एटलीस्ट 1 से 2 दिन मिलेगा, ठीक है, 1 2 3, 3, 3 दिन के आसपास आपको डेज मिल जाएंगे, जिसमें आप माइंड मेकअप जो करना है आप आराम से अपना माइंड मेकअप कर लीजिए कि क्या क्या बुक्स इकट्ठा करना है, कैसे चालू करना है, कौन सा शेड्यूल बनाना है, टाइम टेबल आप सब अपना बनाएंगे, अपने हिसाब से बनाएंगे। और देखो चालू करने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दे रहा हूँ जो आपके साथ होने वाला है, क्या क्या होने वाला है। सबसे पहली चीज़ तो 2 घंटे बैठ, बैठ के पढ़ना एक सब्जेक्ट, जिन्होंने अभी तक नहीं किया उनके लिए बहुत मुश्किल होगा। तो ये मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप 2 घंटे नहीं बैठ पाओगे। वैसे सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ना है तो सिंधु घाटी सभ्यता में क्या क्या पढ़ना है मैं भी आपको बताऊंगा, बट सिंधु घाटी सभ्यता में देखो ज़्यादा से ज़्यादा हमें क्या पढ़ना है एक टॉपिक के तौर पे मैं बताता हूँ, ठीक है। तो ये अभी डिटेल्स हम देखो एक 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 करके सारी डिटेल्स से पढ़ लेंगे। सबसे पहले आपको मैं घंटे बताता हूँ कैसे आपको शेड्यूल करना है, कैसे पढ़ना है। 2 घंटे देखो जिन्होंने अभी तक पढ़ाई नहीं की है लगातार, उनके लिए तो बहुत दिक्कत होगी। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि देखो सिंधु घाटी सभ्यता ना लगभग 30 से 40 मिनट या 1 घंटे में आपका कवर, कवर हो जाएगा। जैसे बहुत कुछ नहीं पढ़ना है, कौन कौन सा टॉपिक पढ़ना है वो अभी डिस्कस करेंगे। रेगुलेटिंग एक्ट 1973 से लेके, सॉरी 1773 से लेके आपका 1935 तक जितने भी एक्ट हुए हैं सारे पढ़ने हैं आपको, ठीक है। और इसमें मोस्टली जो जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो भी मैं आपको बता दूंगा कि ये आर्टिकल्स आप नॉर्मली देख लीजिएगा। जैसे 1905 में क्या हुआ था, 1909 में क्या हुआ था, 1919 में क्या हुआ था, 1935 का एक्ट क्या था, 1973 का एक्ट क्या था, 74 का एक्ट क्या था, 58 का, नाइनटीन एटीन, एटीन फिफ्टी एट का एक्ट क्या था। ये सारे एक्ट जो इंपॉर्टेंट है एटलीस्ट आपको उसको थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो आपको 2 घंटे देना है पहले टॉपिक के लिए, उसका 2 घंटे आपको देना है सेकंड टॉपिक के लिए, 30 मिनट देना है आपको सी सेट के लिए। देखो सी सेट से बहुत लोग को दिक्कत होती है, तो मैंने ऐसे डिजाइन किया है कि आपको तीनों सब्जेक्ट कवर हो जाएंगे। सी सेट में क्या क्या आता है, 3 चीज़ें आती है, मैं आपको तीनों बता दे रहा हूँ, ठीक है। पहला आपका आता है REASONING, ठीक है, दूसरा मैथ्स और तीसरा कंप्रहेंशन जिसको बोधगम्यता बोलते हैं। अब इन तीनों चीज़ों को अगर हमें एक साथ करनी हो, अच्छे से करनी हो, तो हमें क्या करना है, तो देखो मैंने बहुत ही साइंटिफिकली देखो इसको बनाया है। पहले नंबर सिस्टम कर लो, फिर कोडिंग डिकोडिंग कर लो, फिर मैथ्स करो, फिर reasoning, maths reasoning, maths reasoning, maths reasoning, ऐसे करोगे तो आपका ये एटलीस्ट बेसिक पढ़ना है आपको। मतलब मैं एक चीज़ कह रहा हूँ, आपको मैथ्स में एक्सपर्ट नहीं बनना है, आपको इतना पढ़ना है कि आपका एग्जाम निकल जाए। और देखो टेंथ लेवल तक की मैथ आती है इसमें, टेंथ लेवल तक का ही मैथ आता है, तो ऐसा नहीं कि बहुत हाई फाई बीएससी का मैथ्स पूछा जा रहा है, फार्मूला पूछा जा रहा है, आपसे डेरिवेशन पूछा जा रहा है, ऐसा नहीं होने वाला है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए, बेसिक चीज़ें आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझना है। जैसे एग्जाम्पल देता हूँ मैं, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि हंड्रेड का, ठीक है, ट्वेल्व परसेंट निकालो तो आप लोग क्या करोगे, फार्मूला याद करने की जरूरत ही नहीं है। नॉर्मली हम क्या करते हैं, मैंने बहुत बार मतलब मैं इसके वीडियो में बताया था आपको, अगर जस्ट आप एक पॉइंट लगा दो, ये आपका दस परसेंट हो जाता है, ठीक है। अगर हंड्रेड का किसी भी नंबर का, अगर मेरे से कोई पूछे कि वन ट्वेंटी थ्री का टेन परसेंट बताओ, तो मैं यहाँ पे एक पॉइंट लगाऊंगा, ये मेरा एक, एक पॉइंट के बाद टेन परसेंट। अगर मेरे से पूछा एक परसेंट कितना होगा, तो एक सौ तेईस का एक परसेंट कितना होगा, तो मैं यहाँ पर पॉइंट लगाऊंगा, ये मेरा एक परसेंट हो जाएगा, वन पॉइंट टू थ्री मेरा एक परसेंट हो जाएगा। तो ये सब ये सब आसान तरीके जिसको आप सीखने की जरूरत है। आप फार्मूला रट के देखिए, अपने दिमाग पर जोर डालेंगे, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, एक हफ्ते तक आप पहले पढ़ाई करिए, संडे को मैं भी आपके साथ एक क्लास लूँगा। मतलब देखो ये मेरा दूसरा लेक्चर है, पहला लेक्चर मैंने आपको बना रखा है, आपको वीडियो मिल जाएगा इसके डिस्क्रिप्शन लिंक में भी। लेक्चर टू ये हमारा है। उसका देखो हमारा इस, इस सीरीज़ का नाइन्टी डेज स्ट्रेटजी का जो तीसरा लेक्चर होगा वो हमारा संडे को होगा। मोस्ट प्रोबेबली देखो अभी मैं मुंबई में दोस्तों, तो मुझे दिल्ली या दिल्ली मेरा शेड्यूल है दस को आने का, तो हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली अगर मैं लेट हो जाता हूँ तो संडे वाला लेक्चर मैं मोस्ट प्रोबेबली अपना मंडे को लूँगा, ठीक है। तो या तो संडे को या तो मंडे को, दोनों में से किसी एक दिन हम शेड्यूल करेंगे। और बेटर मैं कोशिश करूँगा हर संडे को हो जाए, बट इस दस तारीख को मेरा थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि मैं मुंबई में हूँ अभी, तो मुझे दिल्ली आने में मतलब दिल्ली आने में तो अभी टेन डेज बारह दिन लग जाएंगे, ठीक है। तो देखो अब इसमें टॉपिक मैंने बता दिया, पहला टॉपिक दो घंटे पढ़ना है, दूसरा टॉपिक दो घंटे पढ़ना है, तीसरा टॉपिक आपको थर्टी मिनट्स पढ़ने हैं। इसमें कोई क्वेश्चन नहीं लगाना, बस आपको फार्मूला थ्योरी पढ़नी है नॉर्मली। उसके आगे बढ़ते हैं, आपको थर्टी मिनट्स मिलेगा, थर्टी मिनट्स में आपको बीस क्वेश्चन लगाने हैं डेली। बीस क्वेश्चन कौन से, दस क्वेश्चन सिंधु घाटी सभ्यता से, दस घंटे दस क्वेश्चन आपको रेगुलेटिंग एक्ट से। अब आप बात आती है क्वेश्चन कहाँ से मिलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन देखो, अगर आपके पास घटना चक्र हो ना, घटना चक्र आती है एक, ठीक है, अगर आपके पास वो हो तो सबसे बढ़िया है, उसमें आपको टॉपिक वाइज बहुत ही डिटेल्स मिल जाएगा। और अगर आपको किसी कोचिंग के अगर मटेरियल मिल जाते हैं तो वेल एंड गुड है, वरना मैं आपको दो चीज़ें प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। एक तो करंट अफेयर की पीडीएफ गूगल ड्राइव पे मैं आपको शेयर करूंगा, हर सटा हर हर तीन, मतलब देखो तीन चार तारीख से चालू करना है ना, मैं आपको तीन तारीख को लिंक शेयर कर दूंगा। संडे को फिर रिवाइज करना है तो संडे को मतलब नेक्स्ट नेक्स्ट जो वीडियो आप, जो आपको पीडीएफ चाहिए मैं नेक्स्ट संडे को दे दूंगा। मतलब वीडियो हर सेशन स्टार्ट होने से पहले मैं उससे रिलेटेड आपको कोशिश करूंगा कि आपको सारी पीडीएफ मिल जाए जो कोचिंग में एग्जाम रेगुलरली चल रही है, जिसकी सॉफ्ट कॉपी मेरे पास है। मैं आपको कोचिंग के देखो डायरेक्टली नाम ले लूँगा, बट मतलब स्टैंडर्ड कोचिंग के आपके जो टेस्ट सीरीज़ है वो आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है।
तो इसके लिए आप निश्चिंत रहिए। तो आप लेकिन ये कोशिश करना है कि आपको 20 क्वेश्चन करना है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि वन लाइनर हो या फिर कंप्रेंशन टाइप में हो, मतलब चार आप चार लाइनें दे के पूछे कि ए है कि बी है, ए बी है कि ए सी है, ए डी है, ऐसे नहीं। ऐसे क्वेश्चन अगर मिल जाते हैं तब भी ठीक है। जैसे देखो क्वेश्चन दो तरीके से, वन लाइनर क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। वन लाइनर का मतलब हो जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में हड्डियाँ कहाँ से मिली, अगर ऐसे पूछ ले वो हो गया वन लाइनर। मतलब अगर आपको पता है तो एक लाइन में आप आंसर दे दोगे, नहीं तो नहीं। दूसरा ये ऐसे पूछ दे क्वेश्चन अगर इसी से सिंधु घाटी सभ्यता से कि सिंधु घाटी सभ्यता के कौन कौन से पार्ट थे, ठीक है। एक ऑप्शन दिया नंबर 1, ठीक है, मोहनजोदाड़ो, दूसरा दिया है, ठीक है, हड़प्पा कालीन, तीसरा दिया, ऐसे कुछ चार ऑप्शन दे दिए। फिर नीचे ऐसे दिया कि ए बी सही है, कि ए बी सी सही है, कि ए बी ए सी सही है, कि इसमें से कोई नहीं, ऐसे ऑप्शन दे तो इसको दो। इस, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है क्योंकि वन लाइनर में तो आपको एक, एक बार में अगर आपको, आपको पता है तो आप आंसर दे पाएंगे, बट इसमें क्या है कि आप किसी एक ऑप्शन में भी फंस सकते हैं, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। UPSC ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा पूछता है। मैं अभी शुरू में वन लाइनर इसलिए कह रहा हूँ कि जिन्होंने प्रैक्टिस नहीं की है अभी तक, उनके लिए अगर डायरेक्टली आप सबसे हार्ड पे कूदेंगे तो आपके लिए डिफिकल्ट हो जाएगा। तो प्लीज़ थोड़ा सिंपल स्टार्ट करिए। मैंने हिस्ट्री देखो, हिस्ट्री मैंने थोड़ा डिटेल में रखी हुई, वैसे तो एंशिएंट हिस्ट्री लोग पढ़ने के लिए भी मना करते प्रीलिम्स में, लेकिन कोई ठीक नहीं है, 3 से 4 क्वेश्चन आ सकते हैं, नॉर्मली 10 भी आ सकते हैं, 2017 में 10 भी आए थे, तो आप कह नहीं सकते कि कहाँ से कौन सा क्वेश्चन कब पूछ दे, ठीक है। तो इसके लिए आप प्लीज़ तैयार रहिए कि मेरे को हर सेक्टर से पूरा करना है। जैसे बात करूँ मैं बौद्ध धर्म की, बौद्ध धर्म में अगर 2013 का पेपर उठा के देखिए, 2014 का पेपर उठा के देखिए, लगभग लगभग सेम क्वेश्चन रिपीट कर दिया उन्होंने। पहला ही क्वेश्चन मतलब दोनों हिस्ट्री में दोनों बार रिपीट कर दिया, बहुत ही माइन्यूट सा डिफरेंस करके उन्होंने सेम क्वेश्चन पूछ रखा था कि ये बौद्ध धर्म के प्लेसेस से कौन सा ये मतलब कौन सा इसमें से प्लेस है जो बौद्ध धर्म से रिलेट नहीं करता, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए गए। तो देखो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है कि कैसे पढ़ाई करनी है, मैंने बहुत ही साइंटिफिकली बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को एक तो पहले लास्ट तक देखिए, मैं आपको सारी डिटेल में चीज़ें समझा दूंगा। तो हम ये ऑब्जेक्टिव तक आए तो आपको डेली कितने लगाने थे क्वेश्चन, 20, 10 इससे 10 इससे। उसके बाद करंट पे आते हैं। करंट देखो इसमें मैंने जो लिखा है ये पॉलिटी लिखा है, आईआर का मतलब है इंटरनेशनल रिलेशन, जिनको नहीं पता मैं बता रहा हूँ, नोट डाउन करिएगा, ठीक है। इसमें इको का मतलब होता है इकोनॉमिक्स, इसमें एससी का मतलब है सेक का मतलब सिक्योरिटी, ठीक है। इसमें सोशल, इसमें इन्वायरमेंट, इसका मतलब इन्वायरमेंट ई एन वी का, एस एन टी का science and technology, M S I S, M I S का मिसलेनियस, और ये कल्चर। अब ये देखो मैंने बनाया किससे, मैंने बनाया दोस्तों ये विजन IAS की, ठीक है। मैंने विजन IAS का करंट अफेयर मंथली मैगजीन आती है उससे बनाया हुआ है। अगर आपके पास दृष्टि का है कोई दिक्कत नहीं है, आप दृष्टि से पढ़िए, ठीक है। दृष्टि का फॉलो करके आप करंट अफेयर करिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास नहीं है तो विजन फॉलो करिए। मैं विजन का आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में इसका पीडीएफ जून से प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। आपको 3 तारीख से पहले लिंक मिल जाएगी जून महीने के इसमें करंट अफेयर, ठीक है। तो मैं आपको वहाँ पे पीडीएफ आपको व्हाट्सएप पे भी मैं कोशिश करूँगा भी देने की, और आपको ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। बाकी मैं यहाँ के डिस्क्रिप्शन लिंक में ना यहाँ पे भी डाल दूंगा, अभी मैं यहाँ पे एक फॉर्मेट बना दूंगा तो आपको वहाँ भी मिल जाएगा, तो सारी चीज़ें यहीं पे मिल जाएगी आपको, ठीक है। तो इसके लिए परेशान नहीं होगा। देखिए अभी यहाँ पे लिंक में क्या क्या मिल जाएगा, lecture 1, 90 days strategy का पीडीएफ, प्लस Lecture 02 का PDF, प्लस ये जून की मैगजीन का हिंदी और इंग्लिश में दोनों का पीडीएफ मिल जाएगा आपको। जिसमें पढ़ना है आप उसमें पढ़िए, ठीक है, जिसमें आपको कंफर्ट होता है उसमें करिए। अब बात कर लेते हैं, देखो इसमें टॉपिक में क्या क्या पढ़ना है। जैसे बात करें सिंधु घाटी सभ्यता की, तो सिंधु घाटी सभ्यता में हड्डियाँ कहाँ मिली, ठीक है, इनके दफनाए हुई चीज़ें कहाँ मिली, इनकी सड़कें कैसी होती थी, रोड कैसे होते थे। पता है आपको सिंधु घाटी सभ्यता में सड़कें हमेशा समकोण पे काटती थी। ऐसे क्वेश्चन नॉर्मली पूछ लिए जाते हैं कि सर किस सभ्यता में सिंधु घाटी सभ्यता किस, किस सभ्यता में सड़कें सड़कों समकोण पर काटती थी, ठीक है। यहाँ पे जो सोसाइटी होती थी, मतलब जो शहर होते थे, बहुत ही क्या होता सिविलाइज्ड होते थे। सिविलाइज मतलब बहुत ही, मतलब नाले भी एक तरीके से प्रॉपर तरीके से निकलते थे, पानी इकट्ठा करने की पद्धति उनके पास शानदार थी। लगभग छः से सात प्लेसेस हैं, लोथल, मोहनजोदाड़ो, ठीक है, ऐसे हड़प्पा, ऐसे बहुत सारी प्लेसेस हैं, लगभग पाँच से छः प्लेसेस हैं जो आपको इसमें देखना है। मैं आपको बता दे रहा हूँ पाँच से छः प्लेसेस आपको बस इसमें देखना है, बाकी कुछ नहीं देखना। जैसे लोथल, मोहनजोदाड़ो, कालीबंगा, ठीक है, ऐसे एक तीन चार और प्लेसेस है, हड़प्पा, ठीक है, ये चार पांच ऐसे प्लेसेस जो आपको देखना है मेनली, बाकी और उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं देखना है। सिंधु घाटी सभ्यता में आपको खुद ही पता लग जाएगा, पढ़ेंगे आप वहाँ पर दिख जाएगा आपको। उसके बाद वैदिक काल में बात करते हैं तो ऋग वैदिक काल, वेदों का, वेदों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, आर्यों के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पे ये एंशिएंट हिस्ट्री के आर्य शर्मा किताब में दिया हुआ है, जो लोग कह रहे हैं नहीं दिया हुआ मैं बता दे रहा हूँ आपको कहाँ पे है। फिर वेदों के बाद क्या क्या आया वो देखना है, ठीक है। इसको थोड़ा थोड़ा लाइटली भी देखोगे चल जाएगा, लेकिन वेदों के बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए। ऋग चार, वेद भी चार प्रकार के होते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, एटलीस्ट ये पता होना चाहिए किस कौन से भगवान किसमें चर्चाएँ सबसे ज़्यादा हैं, ठीक है। तो ये आपको पता है ऋग्वेद में तीन चीज़ों की आग, अग्नि देवता की पर उसमें चर्चाएं हैं, ठीक है। उसमें एक पौधे की चर्चा है, उसमें भी, आ, क्या बोलता है इंद्रदेव की चर्चा है 250 बार। तो ऐसे आपको क्वेश्चन मिल जाएगा इसमें। बाकी जैनिज्म के बारे में आपको देखो, जैनिज्म में ये पढ़ना पड़ेगा जैन इनके कॉन्सेप्ट क्या थे, जैन जैन धर्म आया क्यों। तो आपको पता होगा देखो जैन धर्म आने का रीजन यह था कि जो पंडित हुआ करते थे अपने टाइम पे, उस टाइम पे वो अपने आप को सर्वश्रेष्ठ मानते थे। तो इन लोगों ने क्या किया, इसका विरोध किया कि आप सर्वश्रेष्ठ नहीं हो। तो इसका समर्थन किसने किया, जो नीचे के लोग थे। सबसे ऊपर होता था आपका मतलब पंडित होते थे, उसके बाद क्षत्रिय होते थे, वैश्य, शूद्र, तीन तीनों समुदाय ने इनका समर्थन किया और यही लोग तीनों लोग क्या हुए, जैन धर्म को लोगों ने अपना चालू किया। जैन धर्म देखो उसमें भी एक्सट्रीम की बातें करता था, तो इस वजह से क्या हुआ, जैन धर्म के इसके बाद हल मतलब कुछ ही टाइम बाद बौद्ध धर्म आया और बौद्ध धर्म बहुत ही लिबरल था, मतलब बहुत ही सामान्य था, इसको अपनाना आसान था। तो बहुत तेज़ी से लोगों ने इसको, इस धर्म को भी अपनाना चालू कर दिया था और दोनों ने लगभग लगभग जो उच्च वर्ण व्यवस्था था उसका विरोध किया था। तो वर्ण व्यवस्था किस लिए विरोध किया था कि उच्च मतलब इसमें असमानताएँ बहुत ज़्यादा थी सोसाइटी में, इन दोनों ने विरोध किया। अब याद, अब आपको एक चीज़ और याद रखना है, जैनिज्म में पहले गुरु कौन थे, तीसरे तेईसवें कौन थे, चौबीसवें कौन थे, ऋषभदेव कौन थे, महावीर कौन थे, आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। और उनके काम क्या थे वो पढ़ना था। बौद्ध धर्म के बारे में गौतम बुद्ध से रिलेटेड कौन कौन से प्लेस थे, ठीक है।
गौतम बुद्ध किस किस के किस किस प्लेसेस गए आपको ये याद रखना है। गौतम बुद्ध ने अपनी लाइफ में कहाँ कहाँ क्या क्या उपदेश दिए, कौन से काम किए, उनके बारह मोशंस हैं, ठीक है, बारह तरीके हैं, तो कौन कौन से हैं आपको ये पता होना चाहिए। मौर्य काल की बात करें तो चंद्रगुप्त मौर्य कौन थे, बिंदुसार कौन था, अशोक कौन था, ये तीनों मेन मेनली हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। इतना तो होगी हिस्ट्री में, बहुत ज़्यादा नहीं है, अगर आप कायदे से पढ़ेंगे तो एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे में आप सारा कवर कर लेंगे। अब बात करते हैं पॉलिटी की, तो ये आपको कहाँ से करना है, तो याद रखिएगा आर एस शर्मा से करना है, एंशिएंट हिस्ट्री की आर एस शर्मा, ठीक है, आपको वहाँ से करना है। आगे बात करते हैं टॉपिक टू की, तो रेगुलेटिंग एक्ट, रेगुलेटिंग जितने मैंने बता दिया आपको, ठीक है, चाहे उन्नीस सौ पाँच का हो, चाहे उन्नीस सौ नौ का हो, चाहे उन्नीस सौ उन्नीस का हो, चाहे उन्नीस सौ अट्ठाईस के उनके हो या उन्नीस सौ पैंतीस के हो, सारे आपको पढ़ना है। साइमन कमीशन हो वो भी पढ़ना है इसमें, ठीक है। उसके अलावा रेगुलेटिंग एक्ट की बात करें तो सेवेंटी थ्री से आपको लेना है, ठीक है, सेवनटीन सेवेंटी थ्री से लेके जितने भी रेगुलेटिंग एक्ट है आपको एक ही जगह मिल जाएगा। इवन पॉलिटी की किताब की आप लक्ष्मीकांत पढ़ेंगे शुरू में ही आपको रेगुलेटिंग मिल जाएगा। मॉडर्न मॉडर्न इंडिया पढ़ेंगे तब भी आपको शुरू में मिल जाएगा। जिनके पास दृष्टि की हो, ठीक है, क्विक बुक हो, उससे भी आप पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं क्विक बुक को थोड़ा सा पॉलिटी के लिए इसलिए कहूँगा, उसमें ना बहुत ही डिटेल में नहीं दिया हुआ है, तो मैं चाहता हूँ थोड़ा सा आप डिटेल में पढ़ें, ठीक है, क्योंकि टॉपिक हमने सेलेक्टिव किया है, तो इसलिए आपको थोड़ा सा एक बार एक ही बार पढ़ो, ऐसा पढ़ो कि फिर दोबारा पढ़ने की जरूरत ना पड़े। बाकी हम रिविजन करते रहेंगे। फिर उसका कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमवर्क, मतलब आप ये याद रखिएगा कि हमारे प्रारूप समिति में कौन था, कितने मेंबर थे, ठीक है, किस कौन अध्यक्ष था, बी आर अंबेडकर थे। ऐसे ही विदेश मंत्रालय किसके पास था, शुरू के सबसे शुरू में जो चीज़ें हुई वो घटनाएं। तो फ्रेमवर्क कैसे कितने दिनों में बना, कितने आर्टिकल शुरू में थे, कितने अनुसूचियाँ थी, ठीक है, कितने बाईस कितने भाग हैं, तो बाईस भाग हैं, कितने शुरू में भाषाएँ थी, कैसे स्टेट बनाए गए, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसके आगे आएंगे प्रियम्बल, ठीक है, प्रियम्बल प्रस्तावना सबसे इंपॉर्टेंट है, कितने प्रकार का उसमें न्याय दिया हुआ है, कितने प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई, कितने प्रकार समता की बातें की गई हैं। बयालीस सेकेंड फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ, तो उसमें कौन कौन सी चीज़ें ऐड हुई, ठीक है, धर्म निरपेक्ष धर्म निरपेक्षता, समाजवाद, अखंडता, ये तीन चार चीज़ें वर्ड इसमें तीन चीज़ें ऐड हुई थी। तो कौन से ऐड हुई थी, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से ऐड हुआ था, तो आपको ये पता होना चाहिए। नागरिकता इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि देखो नागरिकता पे बिल भी आया जो अभी पास भी नहीं हुआ, तो इसलिए आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नागरिकता आपको डिटेल से पढ़ना है, ठीक है। तो ये आपको आर्टिकल चार पाँच चार से मिल जाएगा, पूरा डिटेल में ही मिल जाएगा, पाँच से, ठीक है, ग्यारह तक सारी आपको इसको डिटेल में पढ़ना है। उसके आगे बढ़ते हैं तो मूल अधिकार फंडामेंटल राइट्स हमारे क्या क्या हैं, तो आर्टिकल बारह से लेके, ठीक है, आपको इक्कीस बाईस तक पढ़ना है, आराम बाईस तेईस पढ़िएगा, यहाँ तो बाईस तक पढ़िएगा, आपको बहुत सारी डिटेल में पढ़ना है। एक आर्टिकल बत्तीस क्या है, रेट्स क्या होते हैं, आपको ये पता होना चाहिए। आर्टिकल eight twenty eight twenty nine thirty क्या है, आपको ये पढ़ना है। इवन आर्टिकल आप एक एक बार पूरा पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और खासतौर पे आर्टिकल नाइनटीन, आर्टिकल फिफ्टीन, आर्टिकल सिक्सटीन, आर्टिकल twenty one, twenty two, twenty three, उसके बाद आर्टिकल ट्वेंटी नाइन और थर्टी और थर्टी टू, ये इतने आपको पढ़ना है, ठीक है, डिटेल में पढ़ना है। उसके बाद आर्टिकल थर्टी फाइव ए क्या है आपको ये भी जानने की ज़रूरत है, ठीक है। मतलब विशेष प्रावधान किया गया जम्मू कश्मीर के लिए, तो क्या है आपको ये पता होना चाहिए। देखो सारी चीज़ें मैं बता दे रहा हूँ आपको अभी कि इसमें क्या क्या पढ़ना है। आप जब पढ़ लेंगे तो संडे को रिवीजन सेक्शन होगा, मैं उसमें बताऊंगा देखो ये ये चीज़ें थी, इसमें ये होता है, इसमें ये होता है, इसमें ये होता है। मतलब सिंधु घाटी सभ्यता में आप देखो पहले खुद से पढ़ो, जब गलतियाँ करोगे तो आपको पता चलेगा कि आपको क्या पढ़ना है। उसके बाद जब अगला संडे को हमारा लेक्चर जब होगा ना, तो मैं अगले जो अगले वीक में जो आपको पढ़ना है उसको बहुत डिटेल में बताऊंगा। देखो ये चीज़, ये ये टॉपिक टॉपिक वाइज में बताऊंगा। अभी मैं पूरा कंप्लीटली गाइड इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप गलतियाँ करें। अगर पहले वीक में जो गलतियाँ करके सीख जाएंगे, देखो अगर मैं अभी से सारी चीज़ें बता दूंगा तो आप उसके अलावा कुछ करेंगे नहीं एक्स्ट्रा। अभी जब एक्स्ट्रा एफर्ट मारेंगे, थोड़ी सी मेहनत लगेगी, थोड़ा सा बोर भी होगा, सब कुछ होगा, तो उसमें आप सीखने की प्रोबेबिलिटी आपकी बढ़ जाएगी। मैं आपको मेहनती बनाना चाहता हूँ दोस्तों, कमज़ोर नहीं, ठीक है। मैं सब कुछ बता दूं तो इसका मतलब मैं आपको कमज़ोर बना रहा हूँ। तो मैं थोड़ा सा चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा लेबर करें उसको, तो मैं सारी चीज़ें आपको संडे के रिवीजन में बताऊंगा। देखो ये चीज़ में इसमें ये था, नाइनटीन थर्टी फाइव का एक्ट भी बताऊंगा आपको, उन्नीस सौ उन्नीस का एक्ट भी बताऊंगा, उन्नीस सौ नौ का एक्ट भी बताऊंगा, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। लेकिन जब आपने पढ़ रखा है तो, तो आप पढ़े भी रहेंगे तो आपको इंटरेस्ट भी आएगा। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट करूँगा देखो स्किप मत करिएगा। अगर कोई चीज़ छूट जाता है, जैसे करंट का है, देखो मैंने करंट का है बता रख, आगे आता हूँ मैं उस पर बताऊँगा आपको, ठीक है। उसके आगे बढ़ेंगे, फंडामेंटल राइट्स हो गया, फिर डी पी एस पी, ठीक है, राज्य के नीति निषेधक तत्व कौन कौन से हैं आपको ये इसके बारे में भी डिटेल से पढ़ना है, ठीक है। आर्टिकल फोर्टी फोर्टी एट क्या है ये भी याद रखना है, फोर्टी एट किसानों के बारे में है। थर्टी नाइन डी क्या है आपको ये पता होना चाहिए, फिफ्टी वन ए क्या है आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी ऐसी चीज़ें आपको जस्ट पता होना चाहिए। तो मेन मेन आर्टिकल में आपको बताते चल रहा हूँ जिसको आपको याद रखना है। यहाँ तक हो गए पॉलिटी की बात। अब बात करते हैं मैथ्स और REASONING की। देखो मैथ्स में नंबर सिस्टम पढ़ना है, जस्ट आधे घंटे पढ़ना है, बेसिक फार्मूला रख देखना है और कॉपी में एक जगह नोट करते जाना है। तो इसको आपको नोट करना है। कोडिंग डिकोडिंग जस्ट आपको फार्मूले देखने हैं, जैसे ए की वैल्यू क्या होती है, बी की वैल्यू दो होती है, सी की वैल्यू तीन होती है, डी की वैल्यू चार होती है। अब मैं इसको आपको बहुत आसानी से बता सकता हूँ याद करने का तरीका। एक होता है सी एफ आई लोरुक्स, जिसे हम लिखते हैं कोडिंग डिकोडिंग में, इंग्लिश इंग्लिश के वर्ड के। सी की वैल्यू तीन होती है, छः होती है, नौ होती है, बारह होती है, पंद्रह होती है, अट्ठारह होता है, इक्कीस होता है, चौबीस होता है, ठीक है, एक्स का। तो देखो तीन छः नौ बारह, मतलब एक कौन से प्लेस पे ये ए बी सी ऐसे लिखेंगे तो तीसरे नंबर पे आता है ना, तो इसको हम कोडिंग डिकोडिंग में इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है। तो इसको मैं थोड़ा धीरे धीरे इसमें इसमें ही आपको रिवीजन कराता चलूँगा, जिससे कि आपको थोड़ा सा चीज़ें समझ में आए। तो आपको याद करने में थोड़ा आसानी है। जैसे एक ई ज्योति बोलते हैं हम लोग, ठीक है, ई ज्योति। तो ये माना जाता है कि पाँच नंबर पे आता है, दसवें नंबर पे आता है, पंद्रह पे आता है, बीस पे आता है, पच्चीस पे आता है। तो देखो आप कितना आसान है। पहले हमने ई ई लोरुक्स के एक याद रख, रख लीजिएगा और एक ये याद रखेंगे, आपका लगभग लगभग सारा काम हो जाएगा।
समझे, सारा का सारा आपको लगभग याद हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ऐसे हम 10-20 तो आराम से याद करते हैं, जैसे एस नाइनटीन होता है, ऐसे दिन में बैठे बैठे कहीं सोचिए कि एस का वैल्यू क्या होती है ऐसे, ठीक है। तो ऐसे आपको याद हो जाएगा coding decoding. L C M H C F, तो एल सी एम कैसे निकालते हैं, एच सी एफ कैसे निकालते हैं, बस बेसिक चीज़ें देखनी है आपको, ठीक है। एल सी एम कैसे निकालते हैं, बेसिक कैसे एल सी मतलब लीस्ट कॉमन कॉमन मल्टीपल कैसे निकालते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कैसे निकालते हैं, आपको ये चीज़ पता होना चाहिए एटलीस्ट, ठीक है। इतना देखना तीन दिन में, मतलब छः दिन में आपको तीन ही टॉपिक पढ़ना है इसमें, और बेसिक पढ़ना है। और उसके बाद मैं देखो बेसिक बताऊंगा भी, देखो कैसे निकालते हैं, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन मैंने बता दिया कि बीस क्वेश्चन करना है, दस इस टॉपिक से, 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 राइट। उसके आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं देखो पॉलिटी की। तो पॉलिटी की बात करें तो पॉलिटी और आईआर, अगर विजन आप आपके पास है तो वेल एंड गुड है, मैं तो मैं सॉफ्ट कॉपी दे दूंगा, अदरवाइज आपके पास दृष्टि है तो दृष्टि से पढ़िए। दृष्टि के भी सेक्शन जाएंगे तो उसमें तीस से चालीस पेज है, जिसमें उसमें भी अलग अलग दे रखा है, पॉलिटी दे रखा है अलग, हिस्ट्री के नाम से दे रखा है, तो कल्चर वाले में हिस्ट्री पढ़ लीजिएगा, साइंस टेक्नोलॉजी अलग ही दे रखा है, इन्वायरमेंट दे रखा है, इकोनॉमी दे रखा है, ठीक है, जियोग्राफी। हाँ एक चीज़ और लोग कहेंगे सर आपने जियोग्राफी तो डाली नहीं, देखो यहाँ पे इन्वायरमेंट वाले के पार्ट में ही आपको जियोग्राफी भी कवर करना है। अगर इन्वायरमेंट जियोग्राफी के साथ पढ़ना है, अगर इसमें से कहीं भी आपको टाइम मिल जाता है तो आप वहाँ पर पढ़ लेंगे। देखो एक स्लॉट मैंने आपके लिए खाली रखा है, सैटरडे का दिन मैंने खाली रखा है इसलिए कि एटलीस्ट आपका कुछ छूट जाए तो आपको क्या करोगे, यहाँ पर कवर करोगे। अब देखो कितने घंटे आपको देने टोटल, दो घंटे, दो घंटे, थर्टी मिनट, थर्टी मिनट, एक घंटे प्लस दो घंटे, टोटल कितने हो गए, दो दो छः एक सात, टोटल मैक्सिमम सात घंटे देने हैं, ठीक है, सात घंटे देने हैं। अगर आप वर्किंग भी हैं तो आपको क्या करना है, जैसे सुबह आपने न्यूज़पेपर वगैरह देख लिया तो आप लगभग लगभग करंट देखो आपको ऐसे चल रहा है, नंबर सिस्टम से मेट्रो में ट्रैवल कर रहे हैं, बस में ट्रैवल कर रहे हैं, तो नंबर सिस्टम ऑनलाइन सर्च करके देख लिया कि नंबर सिस्टम क्या होता है, या यूट्यूब पे कहीं एक, एक वीडियो देख लिया कि नंबर सिस्टम क्या होता है नॉर्मली, ठीक है, तो आपका ये रास्ते में कवर हो जाएगा। उसके अलावा बात करते हैं बुक ले लीजिए, मेट्रो में ट्रैवल कर रहे हैं सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ लीजिए, बस में ट्रैवल कर रहे हैं सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ लीजिए। अगर आप नॉन वर्किंग है तो उनके लिए तो टाइम ही टाइम है, तो उनके लिए टाइम का इशू ही नहीं है। तो आप देखिए सात घंटे देने के बाद अपना जो भी आपने शेड्यूल और बना रखा है आप अपना फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर स्ट्रिक्टली इसको फॉलो करेंगे तो आपका सिलेबस एटलीस्ट तीन से नहीं, तीन से चार बार तो मैं कमी कह रहा हूँ, लगभग लगभग पाँच से सात बार अपना सिलेबस रिवाइज कर लेंगे। पाँच से सात बार, मेरी लाइनों को ध्यान दीजिएगा, पाँच से सात बार कैसे, देखो आप एक बार रिवीजन यहाँ करोगे, ठीक है, पहली बार रिवीजन है, मैं दिखा रहा हूँ आपको कितनी बार रिवीजन होगा। पहली बार के बाद सेकंड टाइम रिवीजन आपका चौदहवें दिन होगा, ठीक है। उसके बाद बीसवें इक्कीसवें दिन के लिए मैंने पूरा रिवीजन रख लिया कि जो बीस दिन में आपने टोटल पढ़ा है, ठीक है, उसको आप रिवीजन करना है। तो देखो तीसरी बार रिवीजन यहाँ हो रहा है, मैं बताते चल रहा हूँ, देखो तीसरी बार रिवीजन यहाँ हो रहा है। फिर अट्ठाईसवें दिन आपको क्या करना है, फिर रिवीजन करना है, तो फोर्थ टाइम आपका रिवीजन यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। फिफ्थ टाइम देखो रिवीजन यहाँ पे हो रहा है, फिर सिक्स टाइम यहाँ पे देखो रिवीजन हो रहा है कि पिछले चालीस दिन का जो पढ़ा है आप रिवीजन करो सिक्स दिन, छठवें सिक्स टाइम, ठीक है। अब देखो सिक्स के बाद सेवन्थ टाइम रिवीजन आपके आपका यहाँ पे होगा। अब मैं देखो दिखाता चला कितनी बार हम रिवीजन करेंगे, एट्थ, राइट, नाइन्थ। अब आपको लग रहा होगा सर हमारा सिलेबस तो बढ़ता जाएगा, लेकिन जितना पीछे का आपको याद होता जाएगा तो उसमें आपको टॉपिक देखना है ना कि मुझे आ, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बस आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जो टॉपिक आपको नहीं आ रहा है आप उसको पढ़ेंगे, जो टॉपिक आ रहा है उसको छोड़ेंगे आप, ठीक है। तो आपको बस रिमाइंड करना है कि मेरे को टॉपिक आ रहा है। नाइन टाइम्स हो गए, देखो टेन टाइम्स, इलेवन टाइम्स और ट्वेल्व टाइम्स। मैंने ऐसे बनाया कि कम से कम आप बारह बार पढ़ लो। अब सोच लो कोई चीज़ अगर आपने बारह बार पढ़ ली तो क्या आपको भूलेगा वो? अगर कोई भी चीज़ आपने बारह बार पढ़ा है तो आपको क्या भूल सकता है वो? आप एक बार सोच के देखो, एक ही चीज़ को बारह ट्वेल्व टाइम्स पढ़ रहे हो आप। उसके बाद भी देखो मैंने यहाँ पे साइंटिफिकली क्या किया है। अब यहाँ तो हो गया बारह बार रिवीजन, तेरहवां रिवीजन देखो आप सब्जेक्ट वाइज रिवीजन करेंगे। जैसे पॉलिटी उठाई, सबसे पहले पूरा पूरा जितना पढ़ता पॉलिटी सारा रिवीजन किया हमने। रिवीजन करने के बाद पॉलिटी का ही एक टेस्ट लगाया हमने। पॉलिटी का टेस्ट लगाने के बाद जिसमें जो क्वेश्चन गलत हुए, हमें जो जो कॉन्सेप्ट गलत हुआ हमारा, हमने एनालिसिस किया कि यार मेरा ये ये क्वेश्चन गलत हो रहा है। जो जो क्वेश्चन गलत हुआ जिस टॉपिक से, फिर उसको रिवीजन किया। फिर रिवीजन करने के बाद एक फुल टेस्ट दिया पूरा, मतलब पूरे सब्जेक्ट का फुल टेस्ट देंगे। फिर देखो सेम डे भी मैंने यही किया है, ज्योग्राफी उठाई, पूरा रिवीजन किया, ज्योग्राफी का टेस्ट दिया, ज्योग्राफी में जो क्वेश्चन गलत हुए, ठीक है, उसमें फिर देखा क्या क्या गलत हुआ, फिर उसको रिवीजन किया, जो जो मेरा क्वेश्चन गलत हुआ, जो कॉन्सेप्ट नहीं सही हुआ, फिर मैंने उसको देखा, फिर एक फुल टेस्ट दिया। तो आपको दो टेस्ट देंगे, एक तो वो बस ज्योग्राफी का होगा, एक एक वो टेस्ट जो फुल टेस्ट होगा, मतलब सारे सब्जेक्ट मिक्स होंगे। तो ये आपको जब पीटी का एग्जाम देंगे तब काम आएगा, ये आपको आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करने में काम देगा। तो ये आप कॉन्सेप्ट समझिए। उसके बाद तीस तारीख तक आपको पढ़ना है, मतलब तीस तारीख तक क्वेश्चन वगैरह प्रैक्टिस करना है, ठीक है, तीस मई तक, इकतीस मई तक, सॉरी इकतीस मई तक आपको पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको, एक तारीख से एक तारीख को बस रिवीजन करना है, एक तारीख को बस आपको रिवीजन करना है, ठीक है। ये चीज़ याद रखिएगा, एक तारीख को बस दोस्तों आपको बस रिवीजन करना और कुछ नहीं करना। दो तारीख को एग्जाम है, दो तारीख को सुबह सुबह मैं तो प्रेफर नहीं करूँगा कि तुरंत पढ़िए सुबह उठ के, थोड़ा दिमाग खाली रहने दीजिए करिए सुबह सुबह, सुबह अगले दिन मतलब सुबह सुबह एग्जाम देना रहेगा नाइन थर्टी से आपको, तो दिमाग को थोड़ा सा शांत रहने दीजिए करिए, देने रहे मतलब दे, देते रहिएगा, क्योंकि रीज़न ये है, देखो अब सुबह सुबह अगर हमने कोई चीज़ पढ़ ली तो हमारा दिमाग ऑक्यूपाइड हो जाता है। तो मैं नहीं चाहता सुबह सुबह आप अपने दिमाग को ऑक्यूपाइड करें। कुछ लोग कहते हैं दो दिन पहले पढ़ना छोड़ देना चाहिए, मैं कहता हूँ कि अगले दिन एग्जाम है तो उसके शाम तक पढ़ाई करते रहो आप, सेम डे मत पढ़ो, उसके सुबह मत पढ़ो। लोग कहते हैं एक दो क्वेश्चन हमने जहाँ सुबह सुबह पढ़ा वहाँ से आ गया, लेकिन आपने एक दो क्वेश्चन सही करने के चक्कर में बाकी क्वेश्चन आप गलत कर दोगे, ये आप मान के रखिए। कभी आप कभी आप देखिए सुबह सुबह उठिए, आप उसमें एनर्जी होता है, उसमें क्वेश्चन लगाइए, बड़ा आराम से होता है। क्यों? क्योंकि हमारा दिमाग बहुत शांत होता है, दिमाग एकदम खाली होता है, ब्लैंक होता है, जो हमारी मेमोरी में मेमोरी में स्टोर होता है ना, वही चीज़ें हमारी काम आ जाती हैं। तो यही मैं कहता हूँ सुबह सुबह जब आप पेपर देने जाइएगा तो आपको बस रिवीजन करना है एक दिन पहले, पूरा दिन रिवीजन करो। उसके बाद अगले दिन शाम को सो जाओ आराम से, नौ दस बजे तक खा पी के आराम से सुबह पाँच छः सात बजे आठ बजे सात बजे आराम से उठो, छः बजे उठो, जहाँ पे सेंटर दो घंटे ढाई घंटे ट्रेवल का है, तो अपने हिसाब से मैनेज एक दिन पहले ही कर लेना है आपने, ठीक है। इस दिन आपको एग्जाम देना है, ठीक है। विश्वास रखो खुद पे, आप चीज़ें कर सकते हो, इतना विश्वास रखिए। अब चलिए हम एक स्लाइड में कुछ चीज़ें और भी हैं जिसमें आपको बुक्स वगैरह को लेकर रिलेटेड प्रॉब्लम्स थी, उसको डिस्कस कर लेते हैं।
देखिए दोस्तों, अब आपको नंबर कितना लाना है जीएस में और सी सेट में, मैं आपको पहले क्लियरली बता दे रहा हूँ। देखो 100 क्वेश्चन आते हैं 2 नंबर के, लगभग 200 नंबर के क्वेश्चन पेपर होता है। आपको कितना क्वेश्चन सही करना है तो लगभग लगभग याद रखिएगा कम से कम 50 से पचपन पचपन क्वेश्चन कम से कम आप सही करके आ रहे हो, लगभग 110 के अगर आसपास नंबर आ रहे हो तो आप मान के चलिए ज़्यादातर आप सेफ जोन में रहेंगे। मैंने बताया था कट ऑफ कैसे बनता है, ये भी मैंने आपको बता रखा है, बट ये मान के चलिए आपको लगभग कम से कम 110 तो लाने ही लाने हैं, ठीक है, लाना है, ये फाइनल मत बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि पचपन को सही करके आना है बस, नहीं, ये टोटल फाइनल आना चाहिए निगेटिव मार्किंग करने के बाद। तो आपको टारगेट रखना है कि 105 प्लस माइनस मेरा नंबर होना चाहिए कम से कम। और सी सेट का टारगेट कितना है, 67 नंबर आना चाहिए, क्वालिफाइंग है, ये जस्ट 33% लाना होता है इसमें, ठीक है। तो इसका आपका मेरिट में कोई लेन मतलब लेना देना नहीं होता, जिस प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के लिए है और नॉन सेंसिटिव कोई अलग करने के लिए, तो बस इतना याद रखिए। अगर आपने सीरियसली पढ़ाई की है तो आप डेफिनेटली ये कर पाएंगे, ठीक है। अब सी सेट में देखो क्या करना चाहिए, मेरे हिसाब से सी सेट में 50 से 55 क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करो, मेरा यही मानना है। यही मत टारगेट लेके चलो कि मेरे को 80 में से 80 अटैम्प्ट करना है। जब 80 लेके हम टारगेट करते हैं तब हम निगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा करते हैं। मैं ये कहता हूँ 50 क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किया, 35 क्वेश्चन भी सही कर लो, 15 गलत करने का मैं ऑप्शन दे रहा हूँ, 15 गलत मतलब बहुत ज़्यादा दे दिया मैंने, 15 गलत करने का मतलब समझ रहे हैं आप, 30% आप गलत कर दिए। और मेरा मानना 30% गलत करने में सिलेक्शन तो होता नहीं है, फिर भी मैंने आपको 30% गलत, मतलब मैक्सिमम 20% होना चाहिए गलत, मैक्सिमम बता रहा हूँ मैं, लेकिन मैंने आपको कह दिया 30% आप गलत कर लो इस 50 क्वेश्चन के एवज में। अगर आपने 35 क्वेश्चन भी सही किए तो 35 इंटू two point five eighty seven number आ जाएंगे आपके। अगर आपने 15 गलत किए तो देखो पॉइंट थ्री थ्री में अगर इसमें माइनस करोगे मतलब पॉइंट थ्री थ्री परसेंट, तो ये एट पॉइंट एट थ्री आता है, तो लगभग बारह दशमलव पाँच चार पाँच आ जाता है। तो ये आपका टोटल नंबर तब भी आपका कितना आएगा, seventy seventy five point zero five. तो सिक्सटी सेवन मार्क्स है तो तब भी ये आपका कम से कम 8 नंबर ज़्यादा है। तो आपको इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करना है, मैंने बताया, इसीलिए मैंने तो उस हिसाब से डिजाइन किया। अगर जिनका मैथ्स बैकग्राउंड होगा, जिनका मैथ्स बैकग्राउंड हो या एमएससी या इंजीनियरिंग है, उनको लगता है कि नहीं मेरा हो जाएगा, फिर भी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि डेली एटलीस्ट आधा घंटा देखा करिए, आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग ही रहेगा उसमें, ठीक है। अब आगे बात करते हैं कौन कौन सा सब्जेक्ट प्रीलिम्स में आता है। तो प्रीलिम्स में आपको हिस्ट्री आएगा, सामान्य विज्ञान इसमें साइंस टेक भी कह सकते हो, भूगोल, इन्वायरमेंट, अर्थव्यवस्था, राजव्यवस्था, समसामयिकी और भारत 2019, इतने सारी चीज़ें आती हैं। अब बुक्स की बात करें तो बहुत सारे बच्चे बुक्स के लिए भी कह रहे हैं, तो वो भी हम देखेंगे। और ये है मेंस का पैटर्न, ठीक है। मेंस बहुत सारे लोग को पता नहीं होता, तो मैं मेंस भी आपको बता दे रहा हूँ। एक पेपर होता है जिसको पेपर 1 बोलते हैं, जो भारतीय संविधान में लिखा गया, मतलब 22 भाषाओं में से कोई आप एक चूज़ कर सकते हैं। इसमें 25% आपको नंबर लाने होते हैं, मतलब 300 में 75 नंबर। नॉर्मली बस जैसे हिंदी की बात करें तो व्याकरण वगैरह ये सब होता है, बस नॉर्मली वही सब होता है। और इंग्लिश की बात करें तो नॉर्मल 10th level तक की इंग्लिश पूछी जाती है, और ग्रामर के रूल्स पूछे जाते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स पूछा जाता है, पैसेज पूछा जाता है, ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। इसमें भी आपको 25% लाना होता है, 75 मार्क्स। बात करते हैं पेपर नंबर 3, जिसको एसे बोलते हैं। हाँ, एक चीज़ याद रखिएगा, अगर आप इन दोनों पेपर में फेल हो जाते हैं, इंग्लिश में अगर फेल होते हैं तो सबसे पहले इंग्लिश की कॉपी चेक होती है। अगर आप इंग्लिश में फेल होते हैं तो आपकी ये आगे की कॉपी चेक नहीं होगी, याद रखिए, कोई भी आपकी कॉपी चेक नहीं होगी अगर आप इंग्लिश में फेल हो गए तो। तो याद रखिए, इंग्लिश में सबसे पहले कॉपी चेक होगी, इंग्लिश पास हुए हिंदी चेक होगी। अगर आपने हिंदी जैसे सब्जेक्ट लिया है तो उसके बाद ही सारी कॉपियाँ चेक होंगी, याद रखिएगा। अगर इन ऑप्शन, अगर ये इन दोनों पेपर में फेल हो गए तो आपकी आगे की कॉपी चेक ही नहीं होगी, तो ये भी आप याद रखिएगा। आपकी मेरिट देखो इन, इन 7 पेपर में बनेगी। जैसे पेपर 1 की बात करें तो ऐसे होता है, फिर पेपर 2 जिसको जनरल स्टडीज़ 1 बोलते हैं, general study 2, general study 3, general study 4।
सब्जेक्ट कौन कौन से आते हैं मैंने आपको ये बता रखा है। पेपर वन में इंडियन हेरिटेज कल्चर, मतलब आर्ट एंड कल्चर आता है, हिस्ट्री आती है, ज्योग्राफी आती है, ठीक है। पेपर टू में बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन आ जाता है, polity, international relation, social justice, governance आ जाता है। उसके बाद बात करते हैं पेपर थर्ड में, तो पेपर थर्ड में दोस्तों आपका आता है economic development, technology, biodiversity, environment, security, disaster management. देखो ये पेपर जो लिखा है इससे कंफ्यूज मत होइएगा, ये पेपर जो कौन कौन सा होता है ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये paper number one, paper number two, paper number three, paper number four, paper number five, ठीक है। जीएस के चार पेपर हो गए, एक पेपर आपका एसे का आता है। ये एसे में भी दो को एसे आते हैं, दो मतलब चार ऐसे होते हैं, एक में लिखे एक में चार ऐसे होते हैं, उसमें से कोई आपको एक करना होता है और लगभग एक हज़ार से बारह सौ वर्ड्स में बोला जाता है लिखने के लिए। एक सेक्शन से आपको एक क्वेश्चन करना है, दूसरे सेक्शन से आपको दूसरा क्वेश्चन करना है। ऐसा नहीं कि एक ही सेक्शन आप दोनों कर देंगे, ऐसा भी नहीं है। आपको दूसरे क्वेश्चन से एक क्वेश्चन करना पड़ेगा और पहले सेक्शन से एक क्वेश्चन करना पड़ेगा, लगभग हज़ार से बारह सौ नंबर का रहेगा, ये हज़ार से बारह सौ नंबर का रहेगा। अब बात करते हैं ऑप्शनल सब्जेक्ट की। तो ऑप्शनल सब्जेक्ट की बात करें तो ऑप्शनल सब्जेक्ट दो पेपर होते हैं, एक ही ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है। जैसे आपने अगर सपोज करो हिस्ट्री लिया है तो हिस्ट्री के आपके दो पेपर होंगे, ऐसा नहीं कि आपको दो ऑप्शनल लेना है। तो याद रखिए कि इसके दो दो पेपर होंगे, पार्ट वन पार्ट टू में, ढाई ढाई सौ नंबर के होते हैं, पाँच सौ नंबर के। देखो आपको प्रॉपर IAS बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा, क्योंकि अगर आपने इसको अच्छे से पढ़ा है तो इसमें आप बहुत ज़्यादा मार्क्स गेन करोगे। लेकिन आपने जनरल स्टडीज़ के पेपर की बात करें, जैसे ये चार पेपर हैं, general study paper one, paper two, paper three, paper four, इसमें देखो हज़ार नंबर का होता है, लोगों के मैक्सिमम तीन सौ पचास, चार सौ, मतलब तीन सौ पचास, तीन सौ साठ इतने ही आते हैं। कितना भी आपने मेहनत रगड़ मार के करी हो तो इतने ही आते हैं, इससे ज़्यादा नहीं आते हैं। आपको ऐसे में ढाई सौ में है तो कम से कम इसमें डेढ़ सौ लाने का टारगेट करना पड़ेगा। आपके अपने ऑप्शनल में कम से कम ये टारगेट करना पड़ेगा कि मेरे तीन सौ से ऊपर आए, तीन सौ प्लस आए, ठीक है, पाँच सौ में से। तो आपको ऑप्शनल अपना अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ये भी टारगेट रख के चलना है। सत्रह सौ पचास आता है। उसके बाद देखो अगर आप मेंस क्वालिफाई करते हैं तो आपको इंटरव्यू का दो सौ पचहत्तर नंबर का, टोटल दो सौ पच्चीस में से मेरिट बनती है। तो इतने पॉइंट्स याद रखिएगा। ये आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट है, मैंने यहाँ जस्ट लिख रखा है इसलिए कि आपको पता रहे कि ऑप्शनल सब्जेक्ट को क्या क्या आप ले सकते हो, क्या आपके पास ऑप्शन है, ठीक है। लिटरेचर भी है जिसको साहित्य बोलते हैं, तो उस भाषा के बारे में हमें जानना होता है उसमें। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब आगे बढ़ते हैं। ये देखो ये सेक्शन मैंने आपको बता रखा था, ठीक है। ये जस्ट हमने अभी जस्ट डिस्कस किया कि इसमें क्या क्या पढ़ना है, तो इसको अभी ड्रॉप करते हैं। अब बुक्स की बात कर लेते हैं। तो बुक्स में बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर महेश कुमार बर्नवाल हमारे पास आए हैं, पढ़े कि नहीं पढ़े, तो उस पर एक एक करके हम सारी चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हिस्ट्री की। Ancient history R S Sharma, medieval Satish Chandra, modern Rajiv Ahir या आप बिपिन चंद्रा। अगर आपके पास और भी कोई है तो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, लेकिन मैं प्रेफर ये करूँगा कि या तो राजीव अहीर की स्पेक्ट्रम लीजिए या तो आप बिपिन चंद्रा लीजिए, ठीक है। उसके अलावा भी बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर ये वाली किताब कैसी है, दृष्टि की भी आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, बट दृष्टि की क्विक बुक जो है वो मतलब बहुत शॉर्ट में दिया हुआ है, एक्चुअली में शॉर्ट में दिया हुआ है इसलिए मैं उसको प्रेफर नहीं करता, ठीक है। तो मॉडर्न हिस्ट्री ऐसा है कि जो आपको थोड़ा डीप में नॉलेज होना चाहिए। अब देखो मैंने किताबें सेलेक्ट क्यों की है, क्योंकि देखो मेंस में भी आपको काम आएगा, इसलिए मैं यही रीजन है कि मैंने इसको शॉर्ट शॉर्ट लिस्ट किया है इन सारी किताबों को, ठीक है। उसके बाद art and culture Nitin Singhania ले लीजिए, या दृष्टि की भी आर्ट एंड कल्चर अच्छी है। दृष्टि की अगर आपको आर्ट एंड कल्चर मिलती है तो अच्छी बात है। अगर आप इंग्लिश में पढ़ना चाहते हो तो फाइन आर्ट करके आती है, वो आप वो भी पढ़ सकते हैं, मतलब आपको जिसमें सही पढ़े आप वो उसमें पढ़ सकते हैं, बट मैं प्रेफर करूँगा नितिन सिंघानिया लीजिए, ठीक है।
ये होगी हिंदी इंग्लिश दोनों में आती है किताबें, तो आप जो भी सही हो परचेज कर सकते हैं। देखो मैंने इमेज भी डाल रखी है, ठीक है, ancient history, medieval history, modern, modern Vipin Chandra की और आर्ट एंड कल्चर आपका नितिन सिंघानिया की। अब बात करते हैं साइंस में। देखो जनरल साइंस का टाइम नहीं है, तभी आपको जनरल साइंस नहीं पढ़ना है। अभी मैं आपको बता रहा हूँ फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी नहीं पढ़ना है, नहीं पढ़ना है मतलब नहीं पढ़ना है। साइंस टेक्नोलॉजी राजीव अहीर की, मैं इंग्लिश मीडियम वालों को बोलूँगा राजीव अहीर की पढ़ी, राजीव सॉरी रवि पी अग्री की पढ़िए, ठीक है। और साइंस टेक्नोलॉजी देखो रवि पी अग्री की हिंदी और इंग्लिश दोनों में आती है, लेकिन अभी दृष्टि का एक कंपाइलेशन आया, दृष्टि पब्लिकेशन का एक कंपाइलेशन आया जो इकतीस जनवरी 2018 तक का, 2019 तक का, सॉरी 2019 तक अपडेटेड है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा वो लीजिए, क्योंकि उसमें करंट को भी इसमें जोड़ के दिखाया गया। अगर देखो अगर आपके पास ये है तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप ये दोनों में से किताब लेके कोई पढ़ सकते हैं। प्लस एक साल का करंट अफेयर तो हम कवर करेंगे, तो आपको यहाँ पे कवर हो जाएगा। आपको अभी ये सब नहीं पढ़ना है, जनरल सामान्य विज्ञान, जनरल साइंस ये नहीं पढ़ना है। साइंस टेक्नोलॉजी देखो नई अपडेट होकर आई है, अगर आपने आपने अभी तक नहीं खरीदा तो रवि पी एग्री का इंग्लिश मीडियम से ये खरीदिएगा। हिंदी मीडियम वालों को मैं कहूँगा विज्ञान और प्रौद्योगिकी करके दृष्टि पब्लिकेशन की, ये जनवरी तक की है, जनवरी 2019 तक का है डाटा। तो ये जितने इसरो के सेटेलाइट्स वगैरह है सारे के सारे इसमें अपडेटेड है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ आप इसको प्रेफर करिएगा खरीदने के लिए, ठीक है। अब ज्योग्राफी की बात करते हैं। ज्योग्राफी में माजिद हुसैन मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखो इसमें भी दो है, इंडियन ज्योग्राफी है एक और वर्ल्ड एंड एक Indian and the world geography है। देखो बहुत सारे लोग के पास बस India and the world geography होगी, काम तो उससे चल जाएगा, लेकिन अगर नहीं खरीदा आपने तो इंडियन ज्योग्राफी मैं प्रेफर करूँगा ये भी खरीदिएगा। रीज़न क्या है, आपको मेंस में काम आएगा, ठीक है। आप जो भी पढ़ाई कर रहे हो आपको प्री प्री में ही काम नहीं आएगा, प्री प्लस मेंस में काम आएगा, तो इस हिसाब से पढ़िएगा। और मैपिंग के लिए मैंने बताया था ऑक्सफोर्ड एटलस स्कूल आपको लेना है, और एक आउटलिंग आउटलाइनिंग मैप आती है। आउटलाइनिंग मैप मतलब नक्शा बना होता है, पूरा खाली होता है वो, ठीक है, उसमें आपको जगह भरने होते हैं, तो इसमें आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो याद रखिएगा आप इंडिया ये वाला और ये वाला, ये दोनों आप ले लीजिएगा अगर आपने नहीं लिया है तो। उसके बाद बात करते हैं एक महेश कुमार बर्नवाल की। दोस्तों ये किताब भी बहुत अच्छी है, बट मेरे हिसाब से थोड़ा सा मेंस पॉइंट ऑफ और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ना थोड़ा सा लेस इंपॉर्टेंट है। मतलब थोड़ा ऐसा नहीं कि अच्छी नहीं है, बहुत अच्छी किताब है। अगर स्टेट PCS आपको देना तो इससे अच्छी कोई बुक नहीं है मेरे हिसाब से, अगर ज्योग्राफी की बात करें तो। अगर आप किसी भी स्टेट PCS दे रहे हैं तो वेल एंड गुड, बहुत बढ़िया बुक है स्टेट PCS के लिए। माजिद हुसैन इसलिए कह रहा हूँ कि इसमें तो कंटेंट थोड़े ना विस्तृत रूप में दिए हैं, तो आप जब मेंस का आंसर राइटिंग करोगे तो आपको इसमें से ही पढ़ी हुई चीज़ें बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स कर जाएंगे। इसमें भी कंटेंट है बट कंटेंट थोड़ा सा इसमें ज़्यादा है, तो बस इसलिए मैं प्रेफर कर रहा हूँ कि आप इसको पढ़िए थोड़ा, ठीक है। अगर आपके पास महेश कुमार बर्नवाल है तो आप उससे भी प्रेफर कर सकते हैं, उसको भी पढ़ सकते हैं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इकोनॉमी और इकोलॉजी और इन्वायरमेंट की बात करें, ठीक है। तो देखो इसमें पर्यावरण पारिस्थितिकी में तो हमेशा की तरह फेमस है इंग्लिश के लिए शंकर IAS और हिंदी के लिए दृष्टि पब्लिकेशन। आपको ये दो किताबें पढ़नी है, ठीक है। मैंने सॉरी यही दोनों किताबें पढ़नी है, इसके अलावा आपको कोई किताब नहीं पढ़नी है। बात करते हैं अर्थव्यवस्था के लिए रमेश सिंह। अगर आपके पास लाल एंड लाल और भी कोई राइटर, बहुत सारे राइटर्स आते हैं, अगर किसी की भी है तो आप प्रेफर करिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट इसको करंट से जो टॉपिक पढ़िएगा करंट से जोड़ के पढ़ना है। तो अभी हम जब आगे पढ़ेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से टॉपिक कहाँ कहाँ पे हैं, जिनको जो टॉपिक नहीं मिल रहा था उनको वो भी टॉपिक मिल जाएगा। अब आगे बात करते हैं पॉलिटी के लिए। पॉलिटी के लिए हमेशा की तरह फेमस लक्ष्मीकांत, आपको इसके अलावा कोई जाना ही नहीं है। अगर आपके पास बेयर एक्ट करके आता है एक, ठीक है, जिसमें बस आर्टिकल्स दिए होते हैं सारे, तो वो ले लीजिएगा। वन फिफ्टी, टू वन फिफ्टी या टू फिफ्टी के आसपास आता है, वो वन फिफ्टी के साथ आता है मेरे जहाँ तक याद आ रहा है। वो आप बेयर एक्ट करके आता है, उस पर लिखा ही होता है बेयर एक्ट, शायद इलाहाबाद पब्लिकेशन समथिंग कहाँ का है वो, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। बीयर एक्ट करके आता है, उसमें बस आर्टिकल एक साइड हिंदी में लिखा होता है, एक साइड इंग्लिश में लिखा होता है, सारे आर्टिकल जितने अनुच्छेद है सारे अनुच्छेद ही लिखे हैं उसमें, तो वो भी साथ में आप प्रेफर कर सकते हैं आर्टिकल्स देखने के लिए। बाकी करंट की बात करें तो या तो विजन IAS के लीजिए या तो दृष्टि के ले लीजिए, दोनों में से आपको जो सहूलियत पड़े या जो आपके पास आसपास हो वो ले लीजिए। मैं आपको अभी करंट अफेयर जो विजन का है हिंदी हिंदी और इंग्लिश में कोशिश करूँगा प्रोवाइड कराने के लिए। बाकी इसके अलावा आपको क्या पढ़ना है, भारत 2019 अभी आएगा, आपको वो पढ़ना है। आर्थिक परिदृश्य 2018 का पढ़ना है। इसका जो प्रस्तावना दी गई थी शुरू में क्या कहा गया था, कंक्लूजन का क्या कहा गया है, मतलब 2017 की समीक्षा जो की गई आपको वो पढ़ना है, और दो हज़ार मतलब 2018 की समीक्षा जो की गई आपको वो पढ़ना है, और फ्यूचर में इन्होंने क्या प्लान किया तो वो पढ़ना है। तो 2018 का इकोनॉमिक सर्वे हमें पढ़ना है, ठीक है। 2019 आया नहीं है, 2019 का इंटरिम बजट आया तो इंटरिम बजट भी हमें पढ़ना है। बाकी एनसीईआरटी में आपको क्या पढ़ना है, एनसीईआरटी में देखो हिस्ट्री पढ़नी है आपको क्लास ट्वेल्थ की 1 2 3, केमिस्ट्री की इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री आती है क्लास इलेवंथ की चैप्टर क्लास सॉरी क्लास इलेवंथ की चैप्टर नंबर 14 आपको ये पढ़ना है। इससे देखो हर एक दो साल पे ना क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, तो आपको एक एक ही चैप्टर है तो आप ई पाठशाला ऐप आती है, आप अपने जस्ट प्ले गूगल प्ले में जाइए, ई पाठशाला लिखिए, आपको वहाँ पे ऐप मिल जाएगा, प्लीज़ आप वो डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से आपका ये कवर हो जाएगा। इस सॉरी इसके लिए देखो आपको बुक खरीदने की जरूरत नहीं है। जियोग्राफी की बात करें, जो लोग माजिद हुसैन नहीं लिया या नहीं लेना चाहते हैं, मैं उनसे कहूँगा कि क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी कवर कर लीजिए, बाकी जो आपके पास जियोग्राफी की किताब है वो वही पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब इकोलॉजी इन्वायरमेंट की बात करें तो उसके लिए देखो मैंने आपको बुक तो बता दिया है, उसके अलावा आप क्लास ट्वेल्थ की जो बायोलॉजी है ना उसके चार तीन चैप्टर कर चार चैप्टर कर सकते हैं, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, और खासतौर पर फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन आपको अच्छे से करना है। उसके आगे बात करें इकोनॉमिक्स के लिए तो क्लास नाइन टेंथ अलेवंथ की इकोनॉमिक्स कर सकते हैं आप एनसीईआरटी से। पॉलिटी की बात करें तो नाइन टेंथ अलेवंथ और खासतौर पर अलेवंथ की एनसीईआरटी आपको बहुत अच्छे से पढ़नी है, ठीक है। करंट एनसीईआरटी में है नहीं तो वो पढ़ना नहीं है, भारत 2019 एनसीईआरटी में है नहीं तो वो नहीं पढ़ना हमें, राइट, ठीक है। तो देखो ये मैंने बता दिया एनसीईआरटी में भी आपको सेलेक्टिव पढ़ना है। अब वो टाइम गया कि सिक्स टू ट्वेल्व तक पढ़ो, अभी क्या है करेंगे तो करेंगे, ठीक है, लड़ना है तो लड़ना है, आर पार की लड़ाई लड़नी है। ये देखो मैंने फिर से ऐड किया आपको समझाने के लिए कि एटलीस्ट आप चीज़ों को समझिए। आप लोग को लगभग लगभग जितने क्वेश्चन कमेंट के थ्रू थे मैंने कोशिश की कि सारे कवर कर लूँ। IAS तो इस बार पक्का है, ये हम सोच के तैयारी करते हैं। शुरू में एनर्जी बहुत ज़्यादा होगी, जब पहले दिन आप पढ़ाई करना चालू करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा, जैसे ही पढ़ाई एक दिन कर लेंगे तो अगले दिन आराम करने का मन करेगा, ये आपके साथ होगा। लेकिन मैं आपसे कहूँगा कि आराम नहीं करना है, आराम हराम है, ये चीज़ याद रखिएगा। आपको आराम नहीं करना है, अगले दिन का जो टारगेट है आपको उसको पूरा करना है तो पूरा करना है तो पूरा करना है, इसके अलावा आपको कोई सा ऑप्शन नहीं है। मैंने बताया था रिलेशनशिप को 3 महीने दूर रखिएगा, चाहे फ्रेंड हो, चाहे दोस्त हो, बॉयफ्रेंड हो, गर्लफ्रेंड हो, दोस्त की शादी हो, दोस्त के बेटे की शादी हो, ठीक है, चाहे दोस्त के बेटे का बर्थडे हो, चाहे मौसी क्या, मौसा क्या, मामा क्या, मामी क्या, कुछ भी हो, सब भूल जाइए, ठीक है। जिस दिन कलेक्टर बन जाएंगे उस दिन सोच के देखिए सारे लोग यही लोग जो लोग आप, जो लोग बर्थडे बर्थडे में जाने से आपसे गुस्सा हो गए वही लोग कल आपसे बात करने को तरस जाएंगे, ठीक है। तो वो चीज़ आप एक बार सोच के इन चीज़ों को थोड़ा सा होल्ड पे रखिए 3 महीने के लिए। उसके साथ हेल्थ की बात करें तो आपको हेल्थ सबसे ज़्यादा ऊपर रखना अपना। हेल्थ के लिए आप वॉकिंग करते हैं नहीं करते तो करिए, चाहे वॉक करिए, चाहे दौड़ करिए, दौड़िए, या फिर जिम जाते हो तो जिम में जाइए, लेकिन एक्सरसाइज लिमिटेड करिएगा, थोड़ा एक्सरसाइज करिए, आधे घंटे 15 मिनट 20 मिनट, लेकिन अपने आप को फिट रखिए। अगर कोई हेल्थ अगर कंप्रोमाइज़ करेंगे तो आप तैयारी नहीं कर पाएंगे।
एक चीज़ याद रखिएगा, क्योंकि आज के टाइम में कंपटीशन इतना है कि अगर आप मेंटली नहीं, अगर मेंटली अगर टफ नहीं है तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा। तो आपको मेंटली टफ बनने के लिए आपको अपने हेल्थ को साउंड, देखो एक चीज़ कहते हैं हमेशा, sound sound mind lies lies on the sound bodies, मतलब एक स्वस्थ दिमाग में ही, मतलब एक स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ दिमाग का वास होता है, ठीक है। तो एक स्वस्थ, अगर आपका स्वस्थ अगर स्वस्थ शरीर रहेगा तभी आपके एक स्वस्थ दिमाग आपके अंदर रहेगा। तो ये चीज़ कही जाती है, तो आप ये प्लीज़ ये चीज़ याद रखिएगा, आपको अपने हेल्थ सबसे ऊपर रखना है, राइट। आप दूसरा सेकंड थॉट नहीं आने देना। Second thought in the sense, देखो हमारी ज़िंदगी में दो चीज़ें होती हैं, एक पॉजिटिव थॉट्स, एक नेगेटिव थॉट्स। हम क्या होता है, हम इससे ज़्यादा ग्रसित होते हैं, क्यों? क्योंकि हमारे आसपास ऐसे ही लोग पड़े हैं। सबसे बड़ी बात है कि हमारे पास आसपास ऐसे ही लोग पड़े हैं जो negative thoughts, negative thoughts, negative thoughts, negative thoughts, ये वाले ना बहुत गिने चुने हैं, बहुत गिने चुने हैं। जैसे आपके माँ बाप हो गए, आपके मम्मी पापा, ठीक है, भाई बहन, ये लोग आपको पॉजिटिव थॉट्स दे सकते हैं। बाकी इसके अलावा जितने भी दोस्त यार है ना, मतलब दोस्त भी कुछ अच्छे होते हैं, बट ये मैं थोड़ा सा कम देता हूँ। दोस्त बहुत ही लिमिटेड आपको मिलेंगे, बट निगेटिव वाले ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है। जो जो आपके साथ तैयारी करें वो भी कहेंगे अरे यार नहीं हो पाएगा, अरे ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं होता, वो नहीं होता। इनसे आपको अपने बचाना है। निगेटिव थॉट वालों से दूरी बना लो आज के आज। निगेटिव थॉट्स के साथ नहीं रहना, हो चाहे ना हो सिलेक्शन, वो अलग केस है, हम उसके बारे में क्यों सोचना। हमारा जो कर्म है कर्म करो ना, फल तो ऊपर वाला देगा, ठीक है। तो फल की चिंता मत करो, कर्म करते जाओ। तो आपको पॉजिटिव लोगों के साथ रहना है। आप अपने माँ बाप से बात करिए, अपने दोस्त से बात करिए, अपने भाई से बात करिए, अपने बहन से बात करिए, जो आपको एनर्जी देता हो पढ़ने के लिए, प्रेरित करता हो, ऐसे लोगों से बातें करिए कि उसको पढ़ के लगे कि, मतलब उससे बात करके ऐसा लगे कि यार आप तो पढ़ना है, आप तो बस बहुत हो गया। तो ऐसी फीलिंग्स आनी चाहिए। ऐसा नहीं दोस्त पढ़ नहीं पढ़ रहा है, अरे यार इस बार सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, तीन महीने में तो कुछ होता नहीं है यार, तुम अब तो मैं नहीं पढ़, मैंने, मैंने पढ़ाई छोड़ दी। अगर ऐसे आप नेगेटिव चीज़ें सोचोगे, अगर लोग कोई कहेगा तो अन इनडायरेक्टली आपके दिमाग में सारी चीज़ें नेगेटिव घुसती जाएगी। और एक बहुत ही फेमस सी बुक है the monk who sold his Ferrari, Robin Sharma की है। वह संन्यासी जिसने अपनी संपत्ति बेच दी। अगर आपको कभी मौका मिले तो नॉवल पढ़िएगा, बहुत ही बढ़िया सी नॉवल है वो। उसमें ऐसी सारी चीज़ें बताई गई हैं कि हमारे positive thoughts negative thoughts generate कैसे होते हैं, ठीक है, और कौन कारण होता है। बट वो अभी नहीं करेंगे, ठीक है। कभी आप लोग IAS बन जाइए तो फिर मैं आपको बोलूँगा, बुलाऊंगा, कभी अपनी चैनल पे भी बुलाऊंगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सेकंड थॉट्स इसमें नहीं आने देना कि यार IAS करते करते हम स्टेट PCS पे आ गए, नहीं, स्टेट PCS भी नहीं जाना है और SSC भी नहीं जाना। देखो IAS के साथ अगर आपको देना है तो स्टेट PCS दे लो, लेकिन SSC मत जाना प्लीज़, क्योंकि देखो आप सपना लेके आए थे कलेक्टर बनने का, फिर सोचे कि चलो ठीक है डिस्ट्रिक्ट, मतलब डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से सब मतलब एसडीएम बन लेते हैं, डीएम से एसडीएम बन लेते हैं, यही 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 होता है पोस्ट। इसके बाद उसके बाद इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बन लेते हैं। यार अपने आप को इतना, मतलब आपने लाइफ में इतने कॉम्प्रोमाइज़ किए हैं आपको पता नहीं है, ठीक है। घर में दोस्त के लिए मतलब बाहर दोस्त के लिए कॉम्प्रोमाइज़, राइट, घर में भाई के लिए कॉम्प्रोमाइज़, घर में बहन के लिए कॉम्प्रोमाइज़, अपनी लाइफ को अच्छे से जीने के लिए उसमें भी अपने पेरेंट्स के लिए कॉम्प्रोमाइज़, हर जगह आपने कॉम्प्रोमाइज़ की है। तो अपने सपनों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ क्यों हो यार, मतलब मेरे को नहीं समझ में आता, ठीक है। आपने हर जगह आप, आप एक बार सोच के अपने आप को देखिए, आपने इतने महानतम काम किया, आपको इनडायरेक्टली पता नहीं होगा, लेकिन आपने हर जगह कॉम्प्रोमाइज़ किया। एटलीस्ट अपने सपनों के लिए तो कॉम्प्रोमाइज़ मत करिए। अगर आपने सपना देखा है कि मुझे IAS बनना है तो उसके लिए प्लीज़ सपनों के लिए अपने कॉम्प्रोमाइज़ मत करिए दोस्त। मैं यही कहूँगा, अगर टारगेट IAS है तो नथिंग एल्स, उसके अलावा आपको कुछ सोचना ही नहीं है, ठीक है।
इसके साथ PCS दे सकते हैं, मतलब मैं रिकमेंड करूंगा नहीं दीजिएगा, पहले एक दो साल पहले लगे रहिए इसमें। अगर आपको लगता है थोड़ा टफ हो रहा है तो आप स्टेट PCS दीजिए, लेकिन इससे नीचे नहीं जाना कि SSC दे लेते हैं, रेलवे का फॉर्म आ गया ये दे लेते हैं, एसआई का फॉर्म आ गया ये दे लेते हैं, ठीक है, दिल्ली का यूएस डीएसएसबी का समथिंग फॉर्म आता है वो दे लेते हैं, पटवारी का फॉर्म आ गया वो डाल लेते हैं, ठीक है, युवा कल्याण का आ गया ये डाल लेते हैं। नहीं करिए ऐसा प्लीज़, कोई भी मत करिए। ज़्यादा से ज़्यादा आपको IAS का फॉर्म भरना है या स्टेट PCS का भरना है, इसके अलावा फॉर्म नहीं भरना है आपने, ठीक है। अगर देखो टारगेट आप मल्टीपल करोगे तो आपके देखो आपके पास एक एनर्जी का सोर्स है, मैं मानता हूँ कि सपोज करो एक, एक एनर्जी का आपके पास एक गोला है, राइट, ये आपके पास एनर्जी का गोला है। अब आप एक इस गोले की पूरी एनर्जी या तो यहाँ लगा दो या तो इसको तीन भाग में यहाँ यहाँ लगा दो, आप खुद सोच लो, आपको समझ में आ जाएगी चीज़ें मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। आपके पास ये एनर्जी का गोला है, आप एक एनर्जी के गोले हो, ठीक है, ऊर्जा का एक आपके अंदर अति संचार हो रहा है। आप इस पूरी एनर्जी को चाहो तो एक IAS के लिए बस लगाओ या तो PCS के लगाओ। जहाँ आपने PCS के लिए भी लगाया तो ये क्या हुआ, यहाँ पे पहले तो आपने हंड्रेड परसेंट दिया, ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही आपने PCS पे लगाया तो ये क्या हुआ, फिफ्टी फिफ्टी हो गया ना आपकी एनर्जी। फिर आपने SSC भी सोच लिया, SSC की भी साथ में तैयारी की, तो ये फिफ्टी फिफ्टी क्या हो गया, अब ये thirty three thirty three thirty three thirty three point three three हो गया। आप देख रहे हैं आपका एनर्जी घट गया, आपको पता भी नहीं चला। आपने अपनी इफिशियंसी घटा ली, आपने अपनी एनर्जी घटा ली, लेकिन आपको पता तक नहीं चला। मैं आपको फिर से समझाता हूँ ये चीज़ कैसे है। आपके पास एक एनर्जी का गोला है, मैं मान लेता हूँ ये आपके एनर्जी के बम है, ठीक है, आप IAS की तैयारी कर रहे थे, आपने अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो IAS के लिए। कुछ टाइम बाद आपको लगा कि नहीं ये नहीं हो पा रहा है, आप क्या करते हैं, दो ऑप्शन रख देते हैं, एक IAS रख देते हैं, एक PCS रख देते हैं, या फिर आप जो भी स्टेट PCS कहते हैं। आपने क्या किया, अपने एनर्जी को फिफ्टी फिफ्टी परसेंट में बांट दिया। अभी देख रहे हो आप, एक ही एनर्जी तो है आपके पास, आप ऐसा तो नहीं दो व्यक्ति हो आप, आप सिंगल ही पर्सन हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, आप एक ही पर्सन हो। फिर कुछ दिन बाद आपने क्या किया, इसको भी इसको भी हटा के आपने क्या किया, ये नहीं हो पा रहा था, SSC भी इसमें ऐड कर दिया। अब आपने क्या किया, थर्टी थ्री थर्टी थ्री तीनों को बांट दिया, तो आपका एनर्जी तो बढ़ गया ना। तो आप एक जगह फोकस कहाँ रह पाए, तो आप ये लॉजिक समझिए इसके पीछे। दुनिया इसी में परेशान है और लोगों का सिलेक्शन इसी वजह से नहीं होता कि बेसिक कॉन्सेप्ट को हम क्या करते हैं समझ नहीं पाते हैं, अपने दिमाग को ट्रेन नहीं कर पाते। आज के टाइम पे हमारे हमारे दिमाग के ऊपर हमारा ही कब्जा हो रहा है, हम उनके कब्जे में नहीं है, दिमाग हमारे कब्जे में हो गया है। एक्चुअली होता क्या है कि दिमाग एक्चुअली मतलब पहले क्या होता था कि हम अपने आप दिमाग को साउंडली अपने कब्जे में रखते थे, लेकिन आज के टाइम में उल्टा है, दिमाग हमें अपने कब्जे में लेके रख रहा है, ठीक है। मैंने शुरू में उल्टा बोल दिया था, दिमाग हमें अपने कब्जे में लेके रख रहा है। तो ये नहीं होना चाहिए कि दिमाग आपको कंट्रोल कर रहा है। होता क्या है, जैसे आप पढ़ने बैठो या थोड़ी देर सो लेते हैं, ये इसका मतलब सिग्नल है कि आप अपने हिसाब से नहीं चल रहे हो, आप दिमाग के अपने हिसाब से चल रहे हो। तो अपने दिमाग को ऐसा ट्रेंड करो कि आपके लोग पॉजिटिव थॉट्स दें, निगेटिव लोगों से बचोगे तभी आपको पॉजिटिव थॉट्स आएंगे, ठीक है। अब अगर देखो ऐसे बांटोगे तो फिर लास्ट में ये होगा, कहोगे यार हमसे ना हो पाएगा, फिर क्या करोगे, मोटिवेशनल वीडियो खोजोगे, हिंदी मोटिवेशनल वीडियो ना यूट्यूब, ये वो ऐसे वैसे ऐसे ही जुड़ोगे। फिर एक महेश्वरी जी हैं बहुत फेमस है, उनके वीडियोस देखोगे, कुछ देर तक चार्ज होंगे आप, फिर उसके बाद क्या करेंगे, फिर मोरल डाउन होगा, फिर छोड़ देंगे, ठीक है, आधे घंटे पढ़ेंगे, फिर फिर लाइफ में क्वेश्चन मार्क लगते जाता है, यार मैं तो फेल फेलियर फेल पर्सन हूँ यार, तीन साल से तैयारी कर रहा हूँ, मेरा हो नहीं रहा सिलेक्शन। तीन साल से आप क्यों तैयारी कर रहे हैं, तीन साल से आपको पता है एट्टी परसेंट रीजन ये है कि आप, आपने अपनी एनर्जी एक जगह नहीं रखी। अगर आप शायद एक, एक जगह एनर्जी रखें तो मैं ये मानता हूँ आप दो साल में सिलेक्शन लेके चले जाएंगे, दो साल में या तीन साल में सिलेक्शन आराम से हो जाएगा आपका। अगर तीन साल में सिलेक्शन नहीं होगा तो आपको एक क्वेश्चन मार्क तो एटलीस्ट नहीं लगेगा। आपको लगेगा कि यार मैंने इतनी पढ़ाई की है कि मैं कुछ लाइफ में, लाइफ में कुछ ना कुछ ढंग का कर लूँगा। लेकिन आप फ्रस्ट्रेशन तभी बढ़ता है जब हम मल्टीपल फोकस करते हैं, मल्टीपल जगह पर जाने की कोशिश करते हैं। आप पर्सन एक ही हो, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, स्पेशलाइज तरीके से दीजिए कि IAS बनना है तो IAS बनना है, ठीक है। मैं एक चीज़ करता हूँ, जो शुरू में सपना देखा था वही लास्ट में सपना होना चाहिए। और सपने के लिए कॉम्प्रोमाइज़ मत करिए। लाइफ में आपने बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ किया, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो, ठीक है, चाहे आपकी शादी हो गई तब भी लोग कितने लोग पढ़ाई करते हैं, तो आपने अपने सपनों के लिए बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ किया दोस्त। तो मैं आप लोगों से कहूँगा कि प्लीज़ सपने के लिए एटलीस्ट कॉम्प्रोमाइज़ मत करिएगा। तो सपनों के साथ समझौता तो नहीं करेंगे, कुछ भी हो जाए, अगर ठाना है तो करके दिखाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ मैं हमेशा बोलता रहा हूँ और हमेशा आगे भी बोलता रहूँगा, ठीक है। तो लगभग कोशिश करूँगा कि मैं, देखो आपने जितना क्वेश्चन पूछा था बुक्स के रिगार्डिंग, टॉपिक के रिगार्डिंग, कुछ लोग को देखो टॉपिक नहीं मिल रहा है, तो देखो हम एक एक चैप्टर पूरा एक एक वीक का हम सिनेरियो डिस्कस करते चले जाएंगे, ठीक है। तो अभी आप खुद से पढ़ेंगे, उसके बाद मैं आपको सारे टॉपिक्स खुद पढ़ाऊंगा अभी, ठीक है। या तो देखो लाइव करनी होगी तो फिर मुझे लाइव सेटअप करना पड़ेगा, तो हम लाइव सेटअप करके कैमरे के सामने पढ़ लेंगे, या अदरवाइज हम स्क्रीन पे ही पढ़ लेंगे, ठीक है। तो कोशिश वो जैसा भी सेटअप होगा मेरा, मैं अभी जस्ट वो हम एडजस्ट कर लेंगे, उसकी परेशानी नहीं है, लेकिन मैं कवर कराऊंगा आपको सारा का सारा। तो देखो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही रखते हैं। बस इतना याद रखिएगा कि आपको टॉपर बनना है, आप टॉपर बनने के लिए आए थे और टॉपर बनना है। I did it. आप वो दिन सोचो जिस दिन आप अच्छा एक रैंक लेके अपने घर वालों को जाओगे, आपकी पूरी फैमिली, आपका पूरा गांव, आपका पूरा मोहल्ला प्राउड फील करेगा, प्राउड फील करेगा कि हमारे देश से क्या, हमारे गांव से क्या निकला है, कलेक्टर निकला है, हमारे शहर से कलेक्टर निकला है, ठीक है। आपको ये चीज़, ये प्राउड फील होना चाहिए। लोगों को आपको प्राउड फील कराना है कि आप खुद प्राउड फील करो दूसरों से, ठीक है। तो आप दूसरों को प्राउड फील कराओ, वो चीज़ अच्छी है, तब आपने लाइफ में कुछ कमाया है, तब आपने सक्सेस हासिल की है। अगर आप IAS की तैयारी करने आए और आप SSC में सक्सेसफुल हैं तो मैं आपको एक सक्सेसफुल पर्सन नहीं मानूंगा, कभी नहीं मानूंगा आपको मैं। आप मुझसे कहेंगे कि सर मैं आपके IAS की तैयारी पे वीडियो देखता था और मैं इनकम टैक्स में हो गया तो मुझे खुशी नहीं होगी, ये चीज़ याद रखिएगा। अगर आप IAS की तैयारी करने आए हैं तो PCS तक सेटल हो गए तो मैं मानूंगा चलो आपने अच्छा काम किया है, कुछ आपने लाइफ में अचीव किया है। लेकिन अगर आप IAS की तैयारी करने आते हैं SSC पे जाकर अटक जाते हैं तो मैं नहीं मानता, क्योंकि आपने लक्ष्य अपना बड़ा लिया था। फिर ऐसा नहीं कि SSC की जॉब खराब होती है, SSC की जॉब लाख गुना अच्छी होती है, बट आपने एम दूसरा चूज़ किया था, फिर आप गए कहाँ, किसी और डायरेक्शन में, आपने अपने सपनों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, तो ये परफेक्ट चीज़ नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। इसी के साथ सेशन को आप समाप्त करते हैं। मैं दोस्तों मैंने अनअकैडमी भी पढ़ाना चालू किया, तो आप यहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करिए, ठीक है, उसमें अपना यूज़र नेम वगैरह बनाइए और मेरा ये लिंक है, इस पर आप जाकर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं जो मैंने आपको समझाना चाह रहा था बुक्स वगैरह के रिगार्डिंग सारी चीज़ें मैंने आपको डिटेल बता दी, सारी की सारी पीडीएफ डिस्क्रिप्शन जो भी है, सारा बुक्स की डिटेल आपको यहाँ पे सारा मिल जाएगा, ठीक है। सारी की सारी डिस्क्रिप्शन लिंक में सारी की सारी मिल जाएगी। तो बस वीडियो को आज तक यहीं पे रखते हैं दोस्तों। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और प्लीज़ जितना भी मैंने टाइम टेबल बनाया उसको प्लीज़ स्ट्रिक्टली फॉलो करिएगा। फिर इस पर हम डिस्कस करेंगे दस तारीख को, दस से ग्यारह को, ठीक है। अगर मुंबई से मैं थोड़ा जल्दी निकल गया, दिल्ली पहुंच गया अगर दस को, तो शाम को डिस्कस कर लेंगे, अदरवाइज हम इसको ग्यारह को एक दिन डिले करके डिस्कस करेंगे, लेकिन अगली बार से हम हर संडे को डिस्कस किया करेंगे, ठीक है।
तो आज की वीडियो में बस इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, have a great day. हमेशा की तरह खुश रहिए, लोगों में प्यार बांटते रहिएगा। God bless you all.